आप देख रहे हैं AIPPA. AIPPA वो मंच है जहाँ पे प्रगतिशील राजनीति की बातें होती हैं और यहाँ पे एक नए हस्तियों से मुलाकात कराते हैं, रूबरू कराते हैं अपने जनपद के लोगों से। आज इसी कड़ी में आपसे मुलाकात करा रहे हैं वाराणसी के कद्दावर नेता कांग्रेस पार्टी से राघवेंद्र चौबे जी से, जो महानगर अध्यक्ष भी हैं वर्तमान में। और बात करते हैं आज की राजनीति को लेकर किस प्रकार की जो सियासी जो हलचलें हैं, चूँकि नज़दीक है 2022 का चुनाव और काफ़ी आरोप प्रत्यारोपों का दौर भी चल रहा है इस समय, किस प्रकार के आरोप लगे हैं, किस प्रकार के प्रत्यारोप लगेंगे, पिछले किस प्रकार से काम हुए, तो तमाम बिंदुओं पे जो है आज बातें होती हैं, चर्चाएँ होती हैं राघवेंद्र चौबे जी से। स्वागत है सर आपका AIPPA में। पहला सवाल आपसे कि पहले 2014 से पहले और 2014 के बाद बाद में आप क्या बदलाव देख रहे हैं?
बदलाव के लिए जनता ने 2014 में अपना टेस्ट ज़रूर चेंज किया, लेकिन जनता 2014 के बाद से लगातार चली जा रही है। और पिछले दो वर्षों से मैं कांग्रेस से हम लोग जुड़े हैं और uttar pradesh में आदरणीय प्रियंका गांधी जी की अगुवाई में दिन रात कोरोना काल में हमारे कार्यकर्ताओं ने जी तोड़ मेहनत की, लोगों को अनाज मुहैया कराए, आने जाने के लिए साधन मुहैया कराए। बनारस में 900 से ज़्यादा यूनिट ब्लड हम लोगों ने डोनेट किया तीन चार चरणों में। और इस तरह से काम करके लगातार हम लोग लोगों के दिलों को जीतते हुए हम बढ़ रहे हैं uttar pradesh में कांग्रेस की सरकार बनाने की।
बात की जाए यहाँ पे, चूँकि वाराणसी पीएम नरेंद्र मोदी का संसदीय क्षेत्र है, उससे पहले मुरली मनोहर जोशी थे यहाँ पे, उससे पहले कांग्रेस के राजेश मिश्रा जी भी पारी खेल चुके हैं यहाँ पे और निभाए भी अच्छे से यहाँ पे। तो अब अगर बात की जाए तो वादों की बात की जाए तो वादे जो हैं कितने पूरे हो रहे हैं बीजेपी के वाराणसी में, और क्या आप बदलाव देख रहे हैं इसमें? कुछ बदलाव हुए हैं या कुछ कुछ कमियां नज़र आती हैं?
नहीं, कमियाँ है, लगातार है। मैं आप 2004 में जब हमारे कांग्रेस के एमपी थे, आप देख लीजिए हमारे देश में उसमें सरकार आई, हमने बनारस में अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट पे काम किया, हमने बनारस में ट्रामा सेंटर के लिए काम किया, तमाम हम बुनकर स्वास्थ्य पे काम किए हम लोग, और भी तमाम इस तरह के जनहित के। और भारतीय जनता पार्टी प्रधानमंत्री का संसदीय क्षेत्र है, सात वर्षों में बनारस को मिला क्या? केवल केवल जनता के पैसे का बंदर बाट हुआ और जनता के पैसे का दोहन हुआ। ये रामनगर में यहाँ बंदरगाह बनाते हैं, 400 से या 600 करोड़ की इनकी परियोजना है। बुनकर सेंटर बनाया इन्होंने, वो भारतीय जनता पार्टी कार्यक्रमों के लिए हो गया। तमाम ऐसे कोई भी ना एक लोगों के रोजगार के लिए लोगों से आप निकल जाइए बनारस के इस मोहल्ले में, आप लोहराबीर से बढ़िए चौक की तरफ, गोदौलिया की तरफ, कि कोई रोड का चयन आप कर लीजिए, आप एक घंटे सवा घंटे के अंदर अगर आप पहुंच जाएंगे तो मैं नाम बदल दूंगा।
स्थिति है, मूल पे काम नहीं कर रहे, केवल हवा हवाई लोगों को भ्रमित करना, बहकाने की दिशा में लगातार काम भारतीय जनता पार्टी कर कर रही है और जनता इनको भली भांति जान चुकी है और हमारी तरफ अब आशा भरी नज़रों से देख रही है कि कांग्रेस ही इस देश की एकमात्र ऐसी पार्टी है, ऐसी संस्था है जो लोगों के दिलों को जीत करके और सर्वधर्म समभाव से सारे लोगों को और विकास पे काम करने के लिए, ऐसा नहीं कि लोगों को धर्म की आड़ में बहका देना है, भाई भाई को लड़ा देना है, इस तरह से हमारा विश्वास नहीं रहा। बल्कि हम तो आप देखिए भारतीय जनता पार्टी करती कुछ नहीं और ढिढोरा ज़्यादा पीटती है। हम तो करके ढिढोरा नहीं पीटते, क्योंकि हम एक योजना लाने के बाद दूसरी योजना जिससे लोगों को लाभ हो, हम उस पर काम करते हैं। हम आरटीआई लाए, उसके बाद किसानों का ऋण माफ़ किया, उसके बाद हम दूसरे काम में हम भोजन के अधिकार पे लाए, शिक्षा के अधिकार पे काम किया, भूमि अधिग्रहण बिल पे काम किया। हम लगातार ऐसे काम किए जो आने आ, आज ही नहीं, उसके लाभ निरंतर कई पीढ़ियों को लो, लो, के लोगों को मिलेगा, उस पर हमारा काम करने पे फोकस रहा हम लोग का।
बनारस की एक खास पहचान रही है बनारसी साड़ी, विश्वविख्यात रही, इंटरनेशनल स्तर पे काफ़ी यहाँ पे खरीदारी यहाँ से होती थी और बनारसी साड़ी काफ़ी फेमस है। टीएफसी सेंटर बनाया गया है, अच्छी लागत लगी उसमें बना, तो बीजेपी टीएफसी बुनकरों के लिए जुड़ाती है कि ये मेरे बहुत अच्छे काम है। किस नज़र से आप देखते हैं टीएफसी को बुनकरों के हित के लिए?
मैं एक बार निवेदन करूंगा कि आप अपना इस कैमरे को लेकर के वहाँ ज़रूर जाइए, देखिए कि वहाँ बुनकरों को कितना लाभ हो रहा है। वहाँ हर हफ्ते भारतीय जनता पार्टी की कभी प्रादेशिक बैठक हो रही है, कभी काशी क्षेत्र की बैठक हो रही है, कभी मोदी जी का कार्यक्रम लग रहा है भाजपा कार्यकर्ताओं के साथ वार्ता का, संवाद का, कभी कभी वहाँ पे उनके सोशल मीडिया का सेमिनार लग रहा है। बुनकरों के नाम पे बना जरूर, सरकारी पैसे का लगा, लेकिन वो भारतीय जनता पार्टी अपने लिए, अपने राजनीतिक कार्यों को संपादित कराने के लिए उसका अपने गेस्ट हाउस के रूप में उसका उपयोग कर रही है। बुनकरों को कोई लाभ नहीं हुआ।
जब चुनाव नज़दीक आता है तो लोग भावनात्मक हो जाते हैं, क्षेत्रीय मुद्दे कम हो जाते हैं, तो इस पे क्या आपकी राय है? क्षेत्रीय मुद्दे होने चाहिए या भावनात्मक के नाम पे वोट पड़ने चाहिए, धर्म जाति के नाम पे?
मुद्दे तो क्षेत्रीय भी होने चाहिए, राष्ट्रीय मुद्दे भी होने चाहिए, क्षेत्रीय मुद्दे होने चाहिए, बल्कि गलियों गलियों तक के मुद्दे, तभी हमने लोगों के लिए जिस जो ये लोकतंत्र हमारे देश का बना, निर्माण हुआ, ये इसलिए बना कि हर गली, हर कूचे, हर वर्ग के लोग को वोट देने का अधिकार हो और वो अपनी मन की सरकार बना पाए और अपने मन का काम उनसे ले पाए, करा पाए, जनहित में काम करा पाए। लेकिन पिछले कुछ वर्षों से लोग थोड़ा सा भावनात्मक रूप से भटक जा रहे हैं और लोगों के दिखाए, पहले तो अच्छे दिन का दिखाया, अच्छे दिन लोगों के आया नहीं, महंगे दिन आ गए। अब क्या है, वो नहीं कर पा रहे, उनको लग रहा है कि उस पर हमारी आ, आ, रोटी दाल नहीं चल पाएगी, हम उनको बेवकूफ़ जनता को नहीं भगा पाएंगे, अब धर्म को आगे कर दिया है।
बीजेपी का कहना कि शिलान्यास भी हम करेंगे, उद्घाटन भी हम करेंगे, अपने शासनकाल में हम सब कुछ करते हैं। रिंग रोड उसका एक उदाहरण है। उनका यार कहना है कि 2004-5 में इसमें मुआवजे बांट दिए गए थे, जिसमें परिवहन भूतल में परिवहन मंत्री थे राजनाथ जी, और उसके बाद कांग्रेस सरकार आई तो ये मामला पेंडिंग पे था। 2014 के बाद से जो है रिंग रोड बना, फेज़ वन बना, फेज़ टू बना, फेज़ थ्री का काम चल रहा है इस समय। तो क्या कहेंगे इस पे आप?
नहीं, लगातार देखिए उनका कहना है तो ये तो जल्दबाजी में रहते ही हैं, काम पूरा नहीं हुआ। बनारस में आप देख लीजिए, अभी फुलवरिया का कर दिया और ऐसे कई हो जाए और किया। देखिए जनता का, मैं फिर कह रहा हूँ, आप देखिए रामनगर जाके देख लीजिए, इन्होंने बंदरगाह बना दिया। मैं पूछना 600 करोड़ से ज़्यादा का प्रोजेक्ट है, 400 से 600 करोड़ का के बीच का प्रोजेक्ट है कि उस पैसे का सदुपयोग क्या हो रहा है? एक भी जहाज बताएँ ना आकर के कि हमने इतना उससे आम जनता के लिए काम किया और आम जनता को इसका ये लाभ मिला और इतने जहाज आए, इतने सीधे सीधे वहाँ टीएमसी सेंटर का आपको मालूम ही है, अभी मैं बता रहा हूँ, आप अपने, मैं निवेदन भी करूँगा एक बार जाइए और दोनों स्थानों का दौरा करें। तो ये हड़बड़ाहट में रहती है कि इनका बस बोर्ड ज़्यादा से ज़्यादा लग जाए, वो उसका मूल क्या है, उससे जनता को लाभ क्या मिलना है, इस पर इनका कोई वो नहीं रहता है और जनता पूरी तरह से इनको बेनकाब करने का मन बना चुकी है।
अंतिम सवाल आपसे एक प्रियंका जी को लेकर है। प्रियंका जी लगातार मूवमेंट कर रही हैं, हर जगह घटना स्थल पर पहुँच रही हैं, काफ़ी मेहनत कर रही हैं इस समय। आगामी 2022 में वाराणसी में चूँकि आठ सीटें हैं, बीजेपी के समर्थित समर्थन से रही, मतलब कह लीजिए कि पूरी बीजेपी में थी, भगवा में थी, क्या अंतर देख रहे हैं, किस तरीके से आप जाएंगे जनता के बीच में?
जनता के बीच में हम आदरणीय प्रियंका जी ने, मैं पहले भी कहा और फिर कह रहा हूँ, दो सालों में प्रियंका जी ने कुंभा की घटना से शुरुआत कर लीजिए, कुंभा, उन्नाव, हाथरस, लखीमपुर, आजमगढ़ जो कि अखिलेश यादव जी की संसदीय क्षेत्र है, वहाँ भी सीएम महिलाओं के ऊपर लाठीचार्ज हुई, मुकदमे लिखे गए। प्रियंका जी ने बढ़ के लोगों के, के सुख दुख में अपने उन लोग के दर्द को साझा किया और हर जगह हर लड़ाई में कोरोना काल था, डटी रही, कैसे जिला वाइज कैसे लोग सेवा कर रहे हैं, अपने तरफ से भी साधन संसाधन लोगों को मुहैया कराया और एक जो एक निष्ठ जो समाज सेवी की भूमिका होती है उसको प्रियंका जी ने निर्वहन किया। जब लोग अपने घरों में कैद थे, केवल ट्वीट पे ट्वीट करके किसी घटना को अब इति स्थिति मान लेते थे, प्रियंका जी सड़क पे उतर करके उसका विरोध किया, मुकदमे लिखे गए उनके ऊपर, गिरफ्तारियाँ हुई उनकी, लेकिन उससे डिगी नहीं और कांग्रेस का कार्यकर्ता भी डिगा नहीं। मुझे ध्यान है इन दो वर्षों में अट्ठारह हज़ार लोग कांग्रेस के कार्यकर्ताओं के ऊपर मुकदमे लिखे गए हैं और हम लोग उसका सामना कर रहे हैं। और बनारस में भी हम इन मुखर होकर के भारतीय जनता पार्टी के हर गलत कामों का हम लोगों ने विरोध किया है, चाहे मुकदमा लगा चाहे जेल भेजा गया, हम लोग डरे नहीं। इस सब के बूते हमको पूरा विश्वास है कि इस बार हम बनारस में बहुत अच्छा परिणाम कांग्रेस के लिए हम लोग लेके आएंगे।
एक और अंतिम सवाल है आपसे, चूँकि अब 2022 का नज़दीक है चुनाव और दक्षिणी उत्तरी कैंट, ये जो शहर के जो हैं शिवपुर जो चार विधानसभा जो हैं, अगर इनमें से अगर आपको कहीं पे चांस मिलता है तो क्या तैयारी रहेगी, किस प्रकार से आप लड़ेंगे?
नहीं, हमारी तैयारी, हम पूरे जो जिला शहर का संगठन है, प्रत्याशी कोई भी होगा, संगठन चुनाव लड़ाएगा और संगठन पे काम हुआ है। हमारी वार्ड इकाई, न्याय पंचायत इकाई, बूथ कमेटियों तक का हम लोगों ने गठन किया है इन दो वर्षों में प्रियंका गांधी जी के समय। प्रत्याशी कोई होगा उसको हम लोग लड़ा के जिता करके प्रियंका जी को हाथों को मजबूत करेंगे। यहाँ इस बार ये नहीं है कि मैं ही होऊंगा तभी कांग्रेस लड़ेगी।
जो भी होगा संगठन उसको लड़ाएगा और प्रत्याशी निर्णय आदरणीय प्रियंका जी और हमारा प्रादेशिक नेतृत्व लेगा और जो भी प्रत्याशी आएगा उसको हम लोग पलक पावड़े बिछाएँगे और हमारा पूरा संगठन उसको पूरी ईमानदारी, निष्ठा और से लड़ करके उनको जिता करके विधानसभा में भेजने का कार्य करेगा।
आप थे हमारे साथ राघवेंद्र चौबे जी, जिन्होंने बहुत ही बेबाकी से अपने पूरे जवाबों को दिया और आने वाली आगामी 2022 के चुनाव को लेकर कमर कस ली गई है।